नमस्कार दोस्तों, Gyan ki baat में आपका स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आप और हम सभी जानते हैं कि आम खाना हर किसी को पसंद है। तो वैसे तो आम का मौसम शुरू हो गया है, हर कोई आम खाने वाला है। तो दोस्तों, उससे पहले इस वीडियो को देख लीजिए ताकि आपको पता चल सके कि आम के क्या-क्या फ़ायदे हैं और क्या-क्या घरेलू उपाय हैं और क्या-क्या नुकसान है। तो चलिए दोस्तों, बिना वक्त गंवाए इस वीडियो को शुरू करते हैं।
दोस्तों, जल्दी से मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करके इस बेल आइकन को दबा दीजिए और अगर आपको ये वीडियो पसंद आएगा तो इस वीडियो को लाइक कर देना और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ में इस वीडियो को शेयर कर देना।
तो दोस्तों, जैसा कि हम सभी जानते हैं, सर्दी का मौसम जा चुका है और गर्मी आ चुका है। ऐसे मौसम के बदलाव के वक्त लोगों को सर्दी खांसी की शिकायत अक्सर रहती है और बहुत से लोग ऐसे होते हैं जिनको तेज़ खांसी की शिकायत हो जाती है। तो ऐसे में आपको क्या करना है, पका हुआ आम लेना है, उसे भून लेना है। जिस तरह से हम आलू को भूनते हैं, बस उसी तरह से हमें आम को भून लेना है। फिर जब वो ठंडा हो जाएगा तो नियमित रूप से दिन में दो से तीन बार खाना है। ऐसा करते रहने से आपकी जो सूखी खांसी है वो जड़ से ख़त्म हो जाएगी। दोस्तों, जिनको नींद की शिकायत रहती है, यानी कि बार-बार नींद खुल जाना या फिर सही तरीके से नींद नहीं आती है, तो उनके लिए भी बहुत ही सरल उपाय है। उनको बस क्या करना है, मैंगो मिल्क शेक बनाकर पीते रहना है। ऐसा करने से जो नींद बार-बार खुल जाती है, ठीक तरह से नींद नहीं आती है, ये शिकायत आपकी दूर हो जाएगी। दोस्तों, जिनको भूख बहुत ही कम लगती है या फिर भूख नहीं लगती है, उनके लिए भी बहुत ही सरल उपाय है। बस उनको क्या करना है, आम का एक गिलास रस लेना है, उसके अंदर स्वाद के अनुसार सेंधा नमक और स्वाद के अनुसार शक्कर मिलाकर पीते रहना चाहिए। ऐसा करने से उनकी भूख खुल जाती है और उनको खुलकर भूख लगने लग जाता है। दोस्तों, जिनके शरीर में खून की कमी रहती है उनके लिए भी बहुत ही सरल उपाय है। बस उनको क्या करना है, जो मैंगो मिल्क शेक होता है उसके अंदर एक से दो चम्मच शहद को मिलाकर दिन में दो बार नियमित रूप से पीते रहना चाहिए। ऐसा करते रहने से शरीर में खून की कमी जो होती है वो पूरी हो जाती है। दोस्तों, अगर आपके दांत और मसूड़ों में चाहे जैसी भी तकलीफ़ हो, उसके लिए भी बहुत ही आसान सा उपाय है। बस आपको क्या करना है, आम की जो गुठली होती है उसके अंदर की गिरी को निकाल कर सुखा दीजिए। सुखाने के बाद इसका पाउडर बना लीजिए और इस पाउडर से रोज़ाना मंजन करते रहिए। ऐसा करते रहने से आपकी दांत की और मसूड़ों की सारी तकलीफ़ दूर हो जाएगी। अगर किसी बच्चे को मिट्टी खाने की आदत है तो उनके लिए भी बहुत ही सरल उपाय है। बस उनको क्या करना है, आम की गुठली का पाउडर दिन में तीन बार पानी के साथ में आधा आधा चम्मच बच्चों को पिलाते रहना चाहिए। ऐसा करने से बच्चों की मिट्टी खाने की आदत छूट जाती है। या फिर एक काम और कर सकते हो, आम की जो गुठली होती है उसे भून कर बच्चों को दे दीजिए खाने के लिए। अगर बच्चा उस गुठली को खाते रहेगा तो उससे भी उसकी मिट्टी खाने की आदत छूट जाएगी।
दोस्तों, रक्त स्राव या फिर बवासीर के रोग में भी आप आम की गुठली का प्रयोग कर सकते हैं। बस आपको क्या करना है, आम की जो गुठली होती है उसके गिरी का चूर्ण दिन में तीन बार पानी के साथ में एक एक चम्मच आपको लेते रहना है। ऐसा करने से आपका रक्त स्राव और बवासीर रोग ठीक हो जाएगा। दोस्तों, नाक से बार बार खून आना यानी कि नकसीर की समस्या, अगर आपको भी नकसीर की समस्या है तो आपको बस क्या करना है, आम की जो गुठली होती है उसके गिरी को निकाल कर पीस लीजिए और उसका दो बूंद रस निकाल कर दोनों नाक में दो दो बूंद टपका दीजिए। ऐसा करते रहने से नकसीर की समस्या जड़ से ख़त्म हो जाएगी। दोस्तों, अगर आपको मकड़ी काट ले तो बस आपको क्या करना चाहिए, आम की जो ताज़ी गिरी होती है उसे पीस कर उस जगह पर लगा देना चाहिए जहाँ पर मकड़ी ने काट लिया है। ऐसा करने से मकड़ी का जहर फैलता नहीं है और उसका जहर ख़त्म हो जाता है। दोस्तों, आग से जल जाने पर आपको क्या करना है, आम के जो पत्ते होते हैं उनको जलाकर उसकी राख बना लेना है और उस राख को जले हुए स्थान पर लगाना है। ऐसा करते रहने से जो जला हुआ स्थान है बहुत ही जल्दी ठीक हो जाएगा और जले हुए का निशान भी ख़त्म हो जाएगा। दोस्तों, अगर आपको हाथ पैर में हमेशा जलन रहती है तो उसके लिए भी बहुत आसान उपाय है। बस आपको क्या करना है, आम का जो फूल होता है उस फूल को तोड़कर हाथ और पैर पर नियमित रूप से रगड़ते रहिए। आपके हाथ और पैर की जलन धीरे धीरे करके हमेशा के लिए ठीक हो जाएगी। दोस्तों, अगर किसी का भी गुर्दा कमज़ोर है तो उस इंसान को रोज़ पका हुआ आम खिलाते रहना चाहिए। ऐसा करने से उनका जो कमज़ोर गुर्दा है फिर से उसमें नई जान आ जाती है। तो दोस्तों, जब तक आम का मौसम है इसका फ़ायदा उठा लीजिए। रोज़ एक पका हुआ आम खाइए और अपने गुर्दे को मजबूत बनाइए। दोस्तों, पका हुआ आम खाने से इम्यून सिस्टम बहुत ही मजबूत हो जाता है, यानी कि रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ जाती है, जिससे कि आपका शरीर बार बार बीमार होने से बचा हुआ रहता है। दोस्तों, अगर आप अपने शरीर से फ़ैट लॉस करना चाहते हैं, यानी कि अपनी शरीर से चर्बी को कम करना चाहते हैं, तो इस आम के मौसम का फ़ायदा ज़रूर उठाइए। रोज़ एक पका हुआ आम खाइए। अगर आप रोज़ पका हुआ आम खाएंगे तो आपके शरीर की चर्बी धीरे धीरे ख़त्म होने लगेगी। दोस्तों, अगर आपको बार बार भूलने की बीमारी है, आपकी याददाश्त कमज़ोर है, तो ऐसे में भी अगर आप रोज़ पका हुआ आम खाते रहेंगे तो आपकी याददाश्त धीरे धीरे मजबूत होने लगेगी और भूलने की बीमारी धीरे धीरे ख़त्म हो जाएगी। तो इस आम के मौसम में जितना हो सके उतना आम आप ज़रूर खाइए। दोस्तों, अगर आपकी आंखें कमज़ोर है तो उसके लिए आप पका हुआ आम खाते रहिए, धीरे धीरे आपकी आंखों की रोशनी बढ़ने लगेगी।
तो दोस्तों, अब हम बात करते हैं आम के नुकसान के बारे में। दोस्तों, अगर आप अधिक मात्रा में कच्चे आम का सेवन करते हैं तो इससे आपके वीर्य में पतलापन आ सकता है, मसूड़ों में कष्ट हो सकता है, तेज़ बुखार हो सकता है, आँखों के रोग, गले में जलन, पेट में गैस और नाक से खून आना, इस तरह के विकार उत्पन्न हो सकते हैं। अगर आप खाली पेट कच्चा आम खाएंगे तो आपको कब्ज़ की शिकायत होगी, अपच की शिकायत होगी और अधिक मात्रा में अगर आप आम चूर खाएंगे तो आपके शरीर में नपुंसकता भी हो सकती है। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया होगा तो प्लीज़ मेरे इस वीडियो को लाइक कर देना और अपने फ्रेंड्स और फैमिली और व्हाट्सएप ग्रुप में ज़रूर शेयर करना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।